इतिहास का पिता हेरोडोटस साहब को कहा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता प्रसिद्ध है सुनियोजित शहर के लिए। सिंधु घाटी सभ्यता को सिंधु सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता या नगरीय सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है या आद्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। सिंधु सभ्यता के लोगों का व्यवसाय व्यापार करना था। सिंधुवासियों का मुख्य फसल जौ और गेहूं था। हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी सबसे पहले चार्ल्स मेसन ने दिए थे 1825 ईस्वी में, ठीक है। उसके बाद मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की खुदाई की प्रभावी जो बताए थे वह जॉन मार्शल साहब थे। उसके बाद हड़प्पा सभ्यता कैसी थी तो कांस्य युग की थी, कांस्य युगीन थी, इसीलिए हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा गया था। सिंधु सभ्यता की लिपि भावचित्रात्मक थी। सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी थी? भावचित्रात्मक थी। मिस्र के राजा कहलाते थे, फराओ कहलाते थे। खरोष्टी लिपि लिखी जाती थी दाएं से बाएं की ओर। स्वास्तिक चिन्ह देन है किसकी? सिंधु सभ्यता का देन है। स्वास्तिक चिन्ह जो है वह सिंधु सभ्यता की देन है। आदि मानव ने सर्वप्रथम सीखा था आग जलाना। आदि मानव सबसे पहले आग जलाना सीखा था, इसीलिए कहा जाता है आग का आविष्कार कब हुआ था? तो पूरा पाषाण काल में हुआ था। आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में, पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में और कृषि का आविष्कार भी नवपाषाण काल में। नेक्स्ट, सबसे पहले पालतू जानवर बना था कुत्ता। सबसे पहला पालतू जानवर कौन था? तो कुत्ता था। सिंधु सभ्यता थी तो आध ऐतिहासिक काल की सभ्यता थी। याद रखिएगा, सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता, आद्य ऐतिहासिक सभ्यता कहा जाता है, ठीक है। हड़प्पा स्थित है, हड़प्पा पाकिस्तान में स्थित है और यह रावी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन है? तो लोथल है। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन है? लोथल है। हड़प्पा के लोग अपरिचित थे लोहा से। हड़प्पा के लोग किससे अपरिचित थे? तो लोहा से अपरिचित थे। नेक्स्ट, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त रंग कैसा था? तो लाल रंग था। हड़प्पा में जो मिट्टी के बर्तन बने थे वह काले बर्तन बने हुए थे, उस पर लाल रंग का परत चढ़ाया गया था। काले मिट्टी का बर्तन पर लाल रंग का परत चढ़ाया गया था। चावल का साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो लोथल और रंगपुर में मिले हैं। कहाँ से? लोथल और रंगपुर में।
नेक्स्ट, सिंधु सभ्यता का मान प्राप्त काल है। तो सिंधु सभ्यता की काल जो है वह 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक है। नेक्स्ट, मोहनजोदड़ो स्थित है तो पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है, ठीक है। और मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? तो राखल दास बनर्जी के द्वारा 1922 ईस्वी में किया गया था। मोहनजोदड़ो की खोज कब की गई? 1922 ईस्वी में। किसके द्वारा? तो राखल दास बनर्जी जी के द्वारा। नर्तकी की कांस्य मूर्ति कहाँ मिली है? तो मोहनजोदड़ो में मिली है। नर्तकी की कांस्य मूर्ति कहाँ मिली है? मोहनजोदड़ो में मिली है। सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कहाँ है? मोहनजोदड़ो में है, जिसे अन्नागार के नाम से जाना जाता है। मोहनजोदड़ो के प्रमुख स्मारक कौन है? बृहत स्नानागार है। मोहनजोदड़ो के प्रमुख स्मारक कौन है? तो बृहत स्नानागार है। मेसोपोटामिया का अर्थ है दो नदियों के बीच की भूमि। मेसोपोटामिया का अर्थ क्या है? दो नदियों के बीच की भूमि है। हड़प्पा की खुदाई हुई थी। हड़प्पा की खुदाई जो है 1921 ईस्वी में दयाराम सहनी जी के द्वारा किया गया था, जिनका नाम पूरा नाम था राय बहादुर दयाराम सहनी। तो याद रखिएगा, हड़प्पा की खुदाई 1921 ईस्वी में राय बहादुर दयाराम सहनी जी के द्वारा किया गया था। सिंधु घाटी के लोग ने पूजा की थी। सिंधु घाटी की लोग जो है वह मातृ देवी की पूजा किया करते थे, इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता का समाज जो था वह मातृसत्तात्मक था। ठीक है, पुराणों की संख्या कितना है? 18 है। पुराणों की संख्या कितना है? 18 है, जिसमें से 5 पुराणों में राजाओं की वंशावली के बारे में बताया गया है। पुराणों की रचना कब हुई थी? तो गुप्त काल में हुई थी। किस काल में? गुप्त काल में। सबसे प्राचीन पुराण मत्स्य पुराण है। सबसे प्राचीन पुराण कौन है? मत्स्य पुराण है। पुराणों की रचयिता किसके द्वारा किया गया था? पुराणों की रचयिता कौन है? तो लोमहर्ष और उसके पुत्र उग्रश्रवा है। पुराणों के रचयिता लोमहर्ष और उसके पुत्र उग्रश्रवा है। वेद और वेदांगों की संख्या कितनी है? वेदों की संख्या 4 है और वेदांगों की संख्या 6 है। वेदों की संख्या 4 है और वेदांगों की संख्या 6 है। वेद हो गया आपको ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, और वेदांग हो गया 6। शिक्षा, ज्योतिष, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद। शिक्षा, ज्योतिष, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद। 6 वेदांग है और 4 वेद है। उपनिषदों की संख्या कितना है? तो 108 है। उपनिषदों की संख्या 108 है। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? तो अलबरूनी था। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? अलबरूनी था। उपनिषद का विषय वस्तु क्या है? दर्शन है। उपनिषद का विषय वस्तु क्या है? दर्शन है। उपनिषद मतलब होता है गुरु के पास बैठकर ज्ञान प्राप्त करना।
ब्राह्मण ग्रंथ संबंधित है किससे? कर्मकांड से। ब्राह्मण ग्रंथ किससे संबंधित है? कर्मकांड से संबंधित है। सबसे प्राचीन वेद कौन है? ऋग्वेद है। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है और सबसे बाद वाला वेद अथर्ववेद है। ऋग्वेद में याद रखिएगा, ऋग्वेद में दस मंडल है, दस सौ अट्ठाईस सूक्त है और दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं की रचना किया गया है। गद एवं पद वाला वेद कौन है? यजुर्वेद है। गद एवं पद वाला वेद कौन है? यजुर्वेद है। नेक्स्ट, भारतीय संगीत का जनक है सामवेद। किस वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है? तो सामवेद को। गायत्री मंत्र लिया गया है किससे? तो ऋग्वेद से। गायत्री मंत्र किस वेद से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। गायत्री मंत्र का रचनाकार था विश्वामित्र। गायत्री मंत्र किसके द्वारा रचित है? तो विश्वामित्र जी के द्वारा रचित है। गायत्री मंत्र किसे समर्पित है? तो सावित्री को समर्पित है या सूर्य देवता को समर्पित है। गोत्र शब्द का उल्लेख मिलता है अथर्ववेद में। गोत्र शब्द का उल्लेख मिलता है अथर्ववेद में। भागवत धर्म के प्रवर्तक थे श्री कृष्ण थे। भागवत धर्म के प्रवर्तक कौन थे? श्री कृष्ण थे, जो वृषण कबीले के थे। भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो अलवार संतों के द्वारा किया गया था। भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया? अलवार संतों के द्वारा किया गया था। आर्यों की जानकारियों का स्रोत किसमें मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। आर्यों की जानकारी का स्रोत किसमें मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णित नदी कौन है? सिंधु नदी है। ऋग्वेद में सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती नदी है। ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख नदी प्रमुख देवता इंद्र है। याद रखिएगा, ऋग्वेद में सर्वाधिक बार जो है वर्णित नदी सिंधु नदी है। ऋग्वेद में सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती नदी है। ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख देवता इंद्र है। पुरंदर किसे कहा गया है? तो इंद्र को कहा गया है। पुरंदर किसे कहा गया है? इंद्र को कहा गया है। ऋग्वेद में सबसे बाद में निर्मित मंडल कौन है? ऋग्वेद में कुल दस मंडल था, जिसमें से सबसे बाद वाला मंडल जो है दसवां मंडल है। ऋग्वेद में सोम को समर्पित मंडल कौन है? यानी नौवें मंडल में है देवता सोम का उल्लेख है। ठीक है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। प्राचीन हिंदी विधि के लेखक कौन है? तो मनु है। सबसे प्राचीन स्मृति बोला जाए तो मनु स्मृति है, और मनु स्मृति का लेखक कौन है? मनु जी है। या मनु के रचयिता कौन है मनुस्मृति का? तो मनु महाराज ही है। ग्रंथों में सबसे प्राचीन कौन है? तो मनु स्मृति है।
पुस्तक मिताक्षरा के लेखक कौन है? विज्ञानेश्वर है। मिताक्षरा के लेखक कौन है? विज्ञानेश्वर है। महाभारत का अन्य नाम क्या है? जय संहिता है। महाभारत का फारसी अनुवाद का शीर्षक का क्या नाम है? रजनामा है। महाभारत का फारसी अनुवाद का शीर्षक का नाम क्या है? रजनामा है। महाभारत की रचना किसने की? महर्षि वेद व्यास ने किया है। ठीक है, नेक्स्ट, आर्य सर्वप्रथम बसे थे पंजाब एवं अफगानिस्तान में। आर्य सर्वप्रथम बसे थे पंजाब एवं अफगानिस्तान में। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा कैसी थी? संस्कृत थी। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? संस्कृत थी। आर्य लोग भारत कब आए थे? कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से आए थे। आर्य जो है वह भारत कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से आए थे। शून्यवाद का प्रवर्तक कौन है? नागा अर्जुन जी है। शून्यवाद का प्रवर्तक कौन है? नागा अर्जुन जी है। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था और कब हुआ था? लुम्बिनी नेपाल में हुआ था और पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध की मृत्यु <clears throat> कुशीनगर में हुआ था। कब हुआ था? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। याद रखिएगा, गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में और मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। गौतम बुद्ध को एशिया का ज्योतिष पूज्य कहा जाता है, जिसने बौद्ध धर्म की स्थापना किए थे। ठीक है, नेक्स्ट, बुद्ध की मृत्यु की घटना क्या कहलाता है? महापरिनिर्वाण कहलाता है। बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? अलार कलाम थे। बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? अलार कलाम थे। बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना क्या कहलाता है? महाभिनिष्क्रमण कहलाता है। बुद्ध का प्रथम प्रवच-, प्रवचन क्या कहलाता है? धर्मचक्र प्रवर्तक कहलाता है। याद रखिएगा तीन चार चीज। बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी वह घटना महापरिनिर्वाण कहलाया था। बुद्ध के जब गृह त्याग किए थे तो उसे महाभिनिष्क्रमण कहा गया था और बुद्ध जो पहला प्रवचन दिए थे उसे धर्मचक्र प्रवर्तक कहा गया था। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे? तो सारनाथ के श्रीपट्टनम में दिए थे। कहाँ दिए थे? सारनाथ में दिए थे। बुद्ध ने अपना उपदेश दिया था किस भाषा में? पाली भाषा में। बुद्ध ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया? पाली भाषा में। बुद्ध ने सर्व सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? तो श्रावस्ती में दिए थे। कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए थे। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? श्रावस्ती में दिए थे। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन है? बुद्ध धम्म संघ है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन है? बुद्ध धम्म संघ है। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली प्रथम महिला कौन थी? प्रजापति गौतमी थी।
बौद्ध, प्रथम बौद्ध संगति किसके काल में हुई थी? अजातशत्रु के काल में हुई थी। प्रथम बौद्ध संगति कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। द्वितीय बौद्ध संगति कब हुई थी? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। तृतीय बौद्ध संगति कब हुई थी? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुई थी। और चौथी बौद्ध संगति कब हुई थी? तो प्रथम शताब्दी में हुई थी। याद रखिएगा यहाँ से एक और टर्म, प्रथम बौद्ध संगति राजगीर में हुआ था, दूसरा बौद्ध संगति वैशाली में हुआ था, तीसरी बौद्ध संगति पाटलिपुत्र में हुआ था और चौथी बौद्ध संगति जो है कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग। किसमें बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानी वर्णित है या बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथा है? जातक में। जातक में जो है बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथा का वर्णन किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, बौद्ध धर्म का पूजा स्थल क्या कहलाता है? चैत्य मंडल कहलाता है। मंडप। बौद्ध धर्म का पूजा स्थल क्या कहलाता है? चैत्य मंडप कहलाता है। बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है? अश्वघोष है। बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है? अश्वघोष है। आजीवक पंथ का प्रवर्तक कौन है? मक्खलीपुत्र गोसाल है। आजीवक संप्रदाय लिखता है या प्रवर्तक लिखता है? आजीवक संप्रदाय का संस्थापक कौन है? मक्खलीपुत्र गोसाल है। हिजरी संवत की शुरुआत तो कब हुआ था? 622 ईसा पूर्व में हुआ था। याद रखिएगा, हिजरी संवत की शुरुआत 622 ईसा पूर्व में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट, ईसा पूर्व नहीं ईस्वी होना चाहिए, ईसा पूर्व लिखा गया है, याद रखिएगा। सिखवाद का प्रवर्तक प्रवर्तन कब हुआ था? तो 1500 ईसा पूर्व में हुआ था। नेक्स्ट, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन थे? हजरत मोहम्मद साहब थे। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन थे? हजरत मोहम्मद साहब थे। हजरत मोहम्मद साहब का जन्म कब हुआ था? 570 ईसा ईस्वी में मक्का में हुआ था। कब हुआ था? 570 ईस्वी में मक्का में। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? ऋषभ देव थे। जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर कौन थे? महावीर स्वामी थे। याद रखिएगा, जैन धर्म का प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव जी थे और अंतिम तीर्थकर तथा वास्तविक तीर्थकर बोले तो महावीर स्वामी थे। जैन धर्म में कुल 24 तीर्थकर हुए, जिसमें से प्रथम ऋषभदेव और अंतिम महावीर स्वामी है। जैन धर्म तीर्थकर की जीवनी का उल्लेख किसमें मिलता है? तो जैन धर्म के तीर्थकर की जीवनी का उल्लेख कल्पसूत्र में मिलता है, जो भद्रबाहु द्वारा लिखा गया है। कल्पसूत्र किसके द्वारा? भद्रबाहु द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट, सूफी धर्म आंदोलन का विकास किस सदी में हुआ था? नौवीं सदी में हुआ था। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडलवन वैशाली में हुआ था। कहाँ हुआ था? वैशाली में हुआ था। नेक्स्ट, महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? 540 ईसा पूर्व में हुआ था और मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में पावापुरी में हो गया था। महावीर किस राजघराने से थे? क्षत्रिय राजघराने से थे। महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? महावीर का दामाद जामाली था, इसे जामिल भी बोला जाता है। ठीक है, महावीर एवं बुद्ध दोनों ने उपदेश दिए थे किस काल में? बिंबसार के काल में। महावीर और बुद्ध जो है दोनों का उपदेश किसके काल में दिया गया था? बिंबसार के काल में दिया गया था। जैन धर्म के दो परम संप्रदाय थे। जैन धर्म को दो संप्रदाय में बांटा गया था, वो था श्वेतांबर और दिगंबर। ठीक है, श्वेतांबर जो श्वेत वस्त्र पहनता था, दिगंबर जो नग्न रहता था। ठीक है, जैन धर्म के परम लक्ष्य क्या है या चरम लक्ष्य क्या है? तो मोक्ष की प्राप्ति करना। ठीक है, जैन धर्म का परम लक्ष्य जो है वह मोक्ष धर्म की, मोक्ष की प्राप्ति करना है। प्रथम जैन सभा जो है वह 322 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुआ था और दूसरी जैन सभा 512 ईस्वी में वल्लभी गुजरात में हुआ था। कब हुआ था? वल्लभी गुजरात में। ठीक है, ईसा पूर्व लिखा हुआ है, ईस्वी होना चाहिए था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, ईसा मसीह का जन्म कौन हुआ? 110 नंबर क्वेश्चन जो था वह था ईसाई धर्म का संस्थापक कौन है? तो ईसा मसीह है। ईसा मसीह का जन्म चार ईसा पूर्व में हुआ था, बैथलेहम में। ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था रॉबर्ट पोंटियस गवर्नर के द्वारा 33 ईस्वी में। ठीक है, मगध की राजधानी कहाँ है? तो राजगिरी, जिसे गिरिवर्ज भी कहा गया था। पहले राजगिरी को गिरिवर्ज कहा जाता था। 16 महाजनपद की सूची किसमें है? तो बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय में है। 16 महाजनपद का वर्णन किसमें है? तो बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय में है। शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन है? शिशुनाग है। हर्यक वंश का संस्थापक बिंबसार है। पाटलिपुत्र की स्थापना किसके द्वारा किया गया? उदयन ने किया था। पाटलिपुत्र की स्थापना उदयन ने किया था। पाटलिपुत्र बसा हुआ है गंगा और सोन नदी के संगम पर। पाटलिपुत्र कहाँ बसा हुआ है? गंगा और सोन नदी के संगम पर बसा हुआ है। अमित्रघात के रूप में प्रसिद्ध कौन था? तो बिंदुसार को अमित्रघात के नाम से जाना जाता है। अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रु विनाशक। अवंती की राजधानी थी उज्जैन। अवंती की राजधानी क्या थी? उज्जैन थी। नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो महापद्मनंद था। नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद्मनंद था। और नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? घनानंद था। इसी घनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने है मौर्य साम्राज्य की रचना किया था। यही नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया था।
भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? तो ईरानियों के द्वारा किया गया था। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम शासक कौन था? सिकंदर था, जिसने विश्व विजेता कहलाया और यह भारत पर विजय नहीं प्राप्त कर पाया था, फिर भी यह विजेता कहलाया। ठीक है, सिकंदर एवं पोरस के बीच हुए युद्ध का वर्णन किस नदी पर हुआ था? तो याद रखिएगा, सिकंदर और पोरस के बीच जो है झेलम की नदी पर हुआ था। इसे झेलम का युद्ध कहा जाता है, इसे हाई स्पीड का युद्ध भी कहा जाता है। सिकंदर और पोरस के बीच हुए युद्ध जो है क्या है? हाई स्पीड का युद्ध या झेलम का युद्ध। ठीक है, नेक्स्ट, हाई स्पीड का युद्ध क्या कहलाता है? झेलम नदी के किनारे लड़ा गया था, इसीलिए इसे झेलम का युद्ध भी कहा जाता है। सिकंदर की मृत्यु कब हुई थी? 323 ईसा पूर्व बेबीलोन में हो गई थी। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था। मौर्य वंश की जानकारी मिलती है विष्णु पुराण में। मौर्य वंश की जानकारी किसमें मिलती है? तो मौर्य वंश नहीं, मौर्य साम्राज्य लिखना चाहिए, गलत लिख दिया है। मौर्य साम्राज्य की जानकारी मिलती है विष्णु पुराण में। सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया? चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया। चंद्रगुप्त किस धर्म का अनुयायी था? जैन धर्म का अनुयायी था। भारत का मैकियावेली कहा जाता है चाणक्य को। चाणक्य को भारत का मैकियावेली कहा जाता है और इसी के द्वारा लिखा गया पुस्तक है अर्थशास्त्र, जिसका, जिसमें राजनीति के बारे में वर्णन किया गया है। चाणक्य का अर्थशास्त्र किस पर आधारित था? प्रशासन या राजनीति पर आधारित था। चंद्रगुप्त ने जैन धर्म की शिक्षा ली थी भद्रबाहु से। चंद्रगुप्त के दरबार में आने वाला यूनानी मेगास्थनीज था, जिसके द्वारा लिखा गया पुस्तक इंडिका था। तो इंडिका की रचना किसने किया था? मेगास्थनीज ने किया था। और इसी इंडिका पुस्तक में जो है चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य की जो है साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य की जानकारी मिलती है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कब होती है? दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में श्रवणबेलगोला में हो जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ होती है? श्रवणबेलगोला में होता है। शिलालेख का प्रचलन शुरू किया था अशोक ने। अशोक ने धम्म स्वीकार किया था कलिंग युद्ध के बाद। कलिंग का युद्ध, कलिंग युद्ध का वर्णन कब किया गया है? कलिंग युद्ध याद रखिएगा। देखिए, धम्म को स्वीकार किया कलिंग युद्ध के बाद। देखिए क्या हुआ था, अशोक जब अपने साम्राज्य पर बैठा, जब अपना सिंहासन ग्रहण किया, जस्ट उसके दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में अपना सिंहासन ग्रहण किया और उसके आठ साल बाद दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध हुआ। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग का युद्ध हुआ और इसी कलिंग युद्ध में मारकाट करने के बाद अशोक जो है यह बौद्ध धर्म की दीक्षा ले लेता है और ये धम्म स्वीकार कर लेता है। बौद्ध धर्म प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था किसने? अशोक जो है बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जो है अपने पुत्र महेंद्र और अपनी पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। अशोक का राज्याभिषेक दो सौ ईसा पूर्व में हुआ था। अशोक का सबसे लंबा स्तंभ लेख कौन है? तो सातवां स्तंभ अभिलेख है। नेक्स्ट, अशोकों का नाम, अशोक का नाम उल्लेखित है मास्की एवं गुर्जरा अभिलेख में। अशोक का नाम अशोक किसमें मिलता है? तो मास्की और गुर्जरा अभिलेख में मिलता है। अशोक को मगध का सम्राट बताया गया है किस अभिलेख में? भराबू अभिलेख में जो है अशोक का नाम मगध का सम्राट बताया गया है। कलिंग के विजय का वर्णन तेरहवां शिलालेख में है। कलिंग विजय का वर्णन किसमें है या कलिंग युद्ध का वर्णन जो है वह अशोक के तेरहवें शिलालेख में लिखा गया है। सांची स्तूप बनवाया था किसने? अशोक ने। सांची स्तूप किसने बनवाया? अशोक ने। श्रीनगर की स्थापना किसने किया था? अशोक ने किया था। राजतरंगिणी का लेखक कौन है? कल्हण है। राजतरंगिणी के लेखक कौन है? कल्हण है। और राजतरंगिणी में कश्मीर के इतिहास का वर्णन है। राजतरंगिणी एक पुस्तक है जिसका लेखक कल्हण है और राजतरंगिणी में कश्मीर के इतिहास का वर्णन है। अशोक के शिलालेख की खोज किसने किया था? तो टी पेंथेलर ने 1750 ईस्वी में किया था। कब किया था? 1750 ईस्वी में। अशोक की मृत्यु कब हुई? तीन सौ, दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व में हो गई। हरिसेन का इलाहाबाद अभिलेख जानकारी देता है समुद्रगुप्त। या देखिए इलाहाबाद अभिलेख में किसकी जानकारी मिलता है? समुद्रगुप्त का मिलता है। मौर्य वंश का अंतिम शासक था बृहद्रथ, जिसे मार करके पुष्यमित्र शुंग ने ये शुंग वंश की स्थापना किया था। तो शुंग वंश के नियम किसने डाली थी? पुष्यमित्र शुंग ने डाली थी। भरहुत स्तूप का निर्माण करवाया था पुष्यमित्र शुंग ने। भरहुत स्तूप का निर्माण किसने करवाया? पुष्यमित्र शुंग ने करवाया। भारतीय में आने वाला प्रथम यवन शासक कौन था? भारत में आने वाला प्रथम यवन शासक डायमेट्रियस था। डायमेट्रियस को, डायमेट्रियस प्रथम को किसने पराजित किया था? पुष्यमित्र शुंग ने पराजित किया था। पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ कितनी बार करवाए थे? दो बार। पुष्यमित्र शुंग ने दो बार अश्वमेध यज्ञ करवाए थे। सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी? तो सिमुक ने। सातवाहन वंश की स्थापना किसने किया था? सिमुक ने किया था। दस राज्य युद्ध लड़ा गया था या दसराग युद्ध जो है वह कहाँ पर लड़ा गया था? तो रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। याद रखिएगा, भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने जारी किया था? हिंद यूनानियों ने जारी किया था। भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के हिंद यूनानियों के द्वारा जारी किया गया था। शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलाए? तो कुषाणों ने। सबसे पहले सो, सोने के सिक्के तो ये हिंद यूनानी और शुद्ध सोने के सिक्के तो कुषाणों के द्वारा चलाया गया। सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं किसने जारी किया? तो गुप्त काल में जारी हुआ था। शीशे के सिक्के चलाए थे सातवाहनों ने चलाए थे। चांदी का सिक्का सर्वप्रथम चलाया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। रुपया का सिक्का भारत में पहली बार ढाला गया था शेरशाह सूरी के काल में। रुपया का सिक्का भारत में पहली बार ढाला गया था शेरशाह सूरी के काल में। आना का सिक्का चलाया था शाहजहां ने। आना का सिक्का चलाया था शाहजहां ने। कुषाण वंश का संस्थापक कुजूल कडफिसस है। कुषाण वंश का शासक कौन है? कुजूल कडफिसस है। बुद्ध की खारी खड़ी प्रतिमा बनी है कुषाण काल में। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा किस काल में बनी है? कुषाण काल में बनी है। कुषाण वंश का प्रसिद्ध शासक कौन था? कनिष्क था, जो बौद्ध धर्म के महायान शाखा से संबंधित था। कनिष्क की पहली राजधानी पुरुषपुर थी। कनिष्क की दूसरी राजधानी मथुरा थी। शक संवत चलाया गया था कनिष्क के द्वारा। शक संवत कनिष्क के द्वारा अठहत्तर ईस्वी में चलाया गया था। मूर्तियों का निर्माण हुआ था कुषाण काल में। मूर्तियों का निर्माण कुषाण काल में और मंदिरों का निर्माण जो है गुप्त काल में हुआ था। गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त था। मंदिर की विमान शैली का प्रचलन चोल शासन में किया गया था, चोल शासकों द्वारा किया गया था। दशमलव प्रणाली का जन्म हुआ गुप्त काल में। दशमलव प्रणाली का जन्म हुआ गुप्त काल में। राष्ट्रीय पंचांग आधारित थी, शक संवत पर आधारित है। हमारा जो वर्तमान का राष्ट्रीय पंचांग है वह शक संवत पर आधारित है। सिल्क मार्ग का निर्माण करवाया कनिष्क ने। सिल्क मार्ग का निर्माण करवाया कनिष्क ने। कुषाण वंश का अंतिम शासक वासुदेव था। गुप्त वंश की जानकारी मिलती है वायु पुराण से। गुप्त वंश की जानकारी मिलती है वायु पुराण से। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। सिक्कों पर बीना बजाते हुए दर्शाया गया है समुद्रगुप्त को। भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। भारत का आइंस्टीन कहलाता है नागा अर्जुन। भारत का मिल्टन कहलाता है अश्वघोष। भारत ईरान का नेपोलियन कहलाता है नादिर शाह। समुद्रगुप्त की दरबारी कवि था हरिसेन। चीनी यात्री फाहियान भारत आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में। चंद्रगुप्त द्वितीय ने दूसरी राजधानी बनाई उज्जैन को। चलिए तो आज की कहानी हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। आज हम लोग एक सौ चौरानवे क्वेश्चन देखे हैं। इसी तरह से हम लोग कम समय में ज़्यादा प्रश्न देखने का प्रयास करेंगे जो आपके परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हो।